हेलो गाइस, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे। कभी लगा था एक साल का बैन जिन पर, अब सीएसके के नए सर बने रॉक स्टार jadeja। बैन क्यों लगा था तो आइए जान लेते हैं। सर रविंद्र jadeja पहले सीजन यानी 2008 से ही टूर्नामेंट में खेल रहे हैं। 2010 का सीजन उनके लिए अच्छा नहीं रहा था। उस समय jadeja पर एक साल का प्रतिबंध लगा था। आपको बता दें कि आईपीएल का पहला खिताब राजस्थान रॉयल्स ने 2008 में जीता था। इससे पहले सीजन में शेन वॉर्न की कप्तानी चैंपियन टीम में एक युवा खिलाड़ी था जिसने सभी का ध्यान अपनी ओर खींचा था, वह सर रविंद्र jadeja थे। अब वह चेन्नई टीम के कप्तान बनाए गए हैं। उनके लिए महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी कप्तानी छोड़ दी है, जैसे कि आपको पता है। दरअसल jadeja के खिलाफ 2009 आईपीएल सीजन के बाद एक शिकायत दर्ज कराई गई थी। उन पर आरोप था कि राजस्थान टीम के साथ कॉन्ट्रैक्ट में रहते हुए दूसरी फ्रेंचाइजी के साथ बेहतर रुपए के साथ डील करने की कोशिश की थी उन्होंने, जबकि राजस्थान टीम ने तीन सीजन के लिए jadeja के साथ 2008 में करार लिया था। हालांकि jadeja सिर्फ 2009 तक ही टीम के साथ रहना चाहते थे। ऐसे में jadeja sir को दोषी मानते हुए उन पर एक साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया था। आईपीएल गवर्निंग काउंसिल के बयान के मुताबिक jadeja ने तब मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइजी के साथ डील करने की कोशिश की थी। तब उन्होंने मुंबई टीम के प्रतिनिधि को अपने डॉक्यूमेंट्स भेजने की भी कोशिश की थी। लेकिन अब ipl 2022 की शुरुआत जो है वो 26 मार्च को होने वाली है। बीसीसीआई ने आईपीएल का शेड्यूल अनाउंस कर दिया है। सबसे खास बात यह है कि पहला मुकाबला खेला जाएगा 26 मार्च को csk और kkr के बीच। लेकिन csk के नए कप्तान सर रविंद्र सिंह jadeja होंगे इस बार। तो हेलो गाइज, वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी रोचक वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you.